Hello my dear students, I hope you are all fine and well. Dear students, आज हम question number 5.20 को सॉल्व करते हैं। इसके स्टेटमेंट में हमें वो बता रहा है कि compute the weighted index numbers. इस क्वेश्चन में हमने जो चीज़ फाइंड करनी है उसमें है कि हमने इस डाटे का, गिवन डाटे का weighted index number find करना है for 1964 from the following data with 1960 as base. ठीक है, और इस डाटा के अंदर हमें जो बेस ईयर दिया गया है वो है 1960। बेसिकली दो ईयर्स हैं, एक है 1964 और एक है 1960। ठीक है, तो इन दो सालों का उसने हमें डाटा दिया है और इस डाटे में एक साल हमारे पास बेस ईयर है जो कि 1960 है, और हमने इस डाटे का, गिवन डाटे का weighted index number find करना है। और इसमें हमें तीन कॉलम से दे दी गए हैं, commodities, price and quantity. ठीक है, तो अब हम इसको जाके सॉल्यूशन में देखते हैं कि हमने इस क्वेश्चन में कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करना है जिसके लिए हम weighted index number जो है वो फाइंड कर सकें। तो स्टूडेंट्स, ये जो डाटा है मैंने आपके सामने लिखा हुआ है, इसमें मैंने छोटा सा जो है वो हिंट के तौर पे कॉलम्स के अंदर ये मैंने पी नॉट लिखा है, इधर मैंने पी एन लिखा हुआ है, इसी तरह यहाँ पे मैंने क्यू नॉट लिखा हुआ है और क्यू एन लिखा हुआ है। ठीक है, वो मैंने इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि जैसा कि उसने हमें क्वेश्चन के अंदर बताया बताया हमारी स्टेटमेंट स्टेटमेंट के अंदर के 1960 जो है वो हमारे लिए बेस पीरियड है। ठीक है ना, अब इस बेस पीरियड के अंदर जो प्राइस होगी वो भी हमारे पास बेस प्राइस होगी, और बेस के लिए हम नॉड को यूज़ करते हैं। ठीक है, चूँकि प्राइस है, प्राइस का पी यूज़ कर लिया और बेस के लिए मैंने नॉड यूज़ कर लिया, तो पी नॉड मैंने यहाँ पे लिख दिया। जबकि अगर हम 1964 की बात करें तो ये हमारा करंट ईयर है, तो करंट ईयर को हम स्मॉल एन से रिप्रेजेंट करते हैं और पी फॉर प्राइस, तो इसका P N means current price. इसी तरह क्वांटिटी में अगर आ जाए हम, तो क्वांटिटी के अंदर हमारे पास फिर दो ईयर्स हैं, एक 1960 और एक 1964, और 1960 वाली जो क्वांटिटी है उसको मैंने क्यू नॉट से रिप्रेजेंट किया है क्योंकि 1960 हमारा बेस ईयर है, तो बेस ईयर के अंदर वाली जो क्वांटिटी है वो क्यू नॉट है, और करंट ईयर हमारा 1964 है, इसलिए इसकी जो क्वांटिटी होगी वो क्यू एन कहलाएगी, उसको उसको हम क्यू एन से रिप्रेजेंट करेंगे, एन फॉर करंट। ठीक है, तो ये हम मैंने चार चीज़ें आपके सामने इस तरह से क्लियर कर दी हैं। अब नेक्स्ट हमने क्या करना है, इसका weighted index number find करना है। Weighted index number my dear students जब भी वो फाइंड करने के लिए आपको कहे तो आपने उसके लिए Laspeyres index number और Paasche's index number find find out कर देना है। सिंपल, ये हमने लास्ट क्वेश्चन में भी किया था, सेम फार्मूलाज हैं, बाकी सारा मेथड सेम है। बस जो चीज़ एक स्टूडेंट को समझना आना चाहिए वो बस उसको ये जज करना आना चाहिए कि मैंने प्राइस में कौन सी बेस प्राइस लेनी है और कौन सी करंट प्राइस लेनी है। इसी तरह क्वांटिटी अगर है तो उसके अंदर कौन सी मेरी बेस क्वांटिटी है और कौन सी मेरी करंट क्वांटिटी है, ठीक है। जब ये पता चल जाए तो आगे जो है वो सारे का सारा काम बहुत ईजी हो जाता है, ठीक है। फार्मूला हम देखते हैं, फार्मूले में जो चीज़ हमें चाहिए होती है उसका हम एक कॉलम ड्राइव कर लेते हैं, ठीक है। तो ये जो फर्स्ट दो कॉलम्स हैं ग्रीन वाले, ये मैंने Laspeyres index number के लिए बनाए हैं और ये वाले दो कॉलम्स मैंने Paasche's index numbers के लिए बनाए हैं। तो Laspeyres index number के लिए हमें पी एन और क्यू नोड का प्रोडक्ट चाहिए, ठीक है, और फिर उस कॉलम का हमें सम चाहिए। तो पी एन क्यू नोड को हम मल्टीप्लाई करेंगे और then last पे उसका हम सम ले लेंगे। ये हमारे पास पी एन है, ठीक है स्टूडेंट्स, और ये हमारे पास क्यू नोड है। तो ये दो कॉलम्स हैं, इन दो वैल्यूज़ को हम मल्टीप्लाई करते जाएंगे और आंसर हम इस कॉलम के अंदर लिखते जाएंगे। तो जब हम 4.25 को मल्टीप्लाई करेंगे 97.75 से, तो हमारे पास हमारा जो आंसर वो फाइंड आउट हो जाएगा, ठीक है। P N into Q naught, तो हमारी जो फर्स्ट जो हमारा आंसर आएगा वो आ जाएगा my dear students 415.4। इसी तरह जब हम सेकंड पी एन की वैल्यू 38.90 का मल्टीप्लाई करेंगे 78 के साथ, तो हमारी अगली वैल्यू आ जाएगी 3034.2। और इसी तरह थर्ड वैल्यू में हम जब 59.70 जो कि हमारी पी एन की वैल्यू है इसको मल्टीप्लाई करेंगे अपनी क्यू नॉट की वैल्यू के साथ जो कि 118 है, तो हमारे पास हमारा आंसर आ जाएगा 7044.6। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस कॉलम का जब हम सम करेंगे तो उसका आंसर हमारे पास आ जाएगा सम करने के बाद 10494.2। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये सम करने के बाद हमारा आंसर आ जाएगा इस कॉलम का। इसी तरह नेक्स्ट कॉलम फिर ड्राइव करते हैं जिसमें पी नोड और क्यू नोड, ठीक है, ये दो कॉलम्स आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं। पी नोड के लिए हमारे पास ये 1960 वाली प्राइस लेनी है हमने, पी नोड और क्यू नोड 1960 वाली क्वांटिटी लेनी है। तो इन दोनों को हम मल्टीप्लाई करेंगे P naught into Q naught और आंसर हम लिखेंगे इसके अंदर। तो 3.95 मल्टीप्लाई बाय 97.5, इसका आंसर हमारे पास आ जाएगा 386.1।
वन वन। नेक्स्ट हमारे पास जब हम थर्टी फोर पॉइंट एटी को मल्टीप्लाई करेंगे सेवेंटी एट के साथ तो हमारा अगला आंसर आ जाएगा two seven one four point four zero. And third one is P naught into Q naught sixty one point fifty six multiply by one one eight, तो इसका हमारे पास आंसर आ जाएगा seven two six four point zero eight. और जब हम इन वैल्यूज़ को सम करेंगे तो उसका सम हमारे पास आ जाएगा one zero three six four point six, ठीक है। अब ये दो सम जो हमने लिए हैं इन दोनों को उठा के हमने इस फॉर्मूले में पुट कर देना है, ठीक है। पी एन क्यू नॉट का जो सम था हमारे पास, पी एन क्यू नॉट का, वो है one zero four nine four point two divided by P naught Q naught का सम हमारे पास आ रहा है one zero three six four point six multiply by hundred. और जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा इसका जो Laspeyres index number है इसका जो आंसर निकल आएगा वो आएगा one O one point three, ठीक है स्टूडेंट्स। अब हम अपना Paasche index number निकाल लेते हैं। Paasche index number के लिए हमें P N Q N means के ये कॉलम चाहिए, तो हम अपनी करंट प्राइस को अपनी करंट क्वांटिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे जो हमें गिवन है, मल्टीप्लाई करना है और देन उनका सम ले लेना है, ठीक है। Four point two five multiply by one zero four point three six, इसका हम आंसर यहाँ पे लिख देंगे, वो आ जाएगा हमारे पास four four three point five three. Next P N की वैल्यू है थर्टी एट पॉइंट नाइन ज़ीरो, उसको एटी थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा three double two eight point seven, ठीक है स्टूडेंट्स। और नेक्स्ट हमारा जो आंसर आ जाएगा पी एन क्यू एन का, वो आएगा fifty nine point seven zero का मल्टीप्लाई करेंगे जब हम वन वन सिक्स के साथ, तो हमारा आंसर आ जाएगा one O five nine seven point four, ठीक है students. And the last column, इसमें हमें क्या चाहिए, अच्छा इसका हम सम ले लें सच, पहले इन तीन वैल्यूज़ को जब हम सम करेंगे तो हमारे पास इसका सम आ जाएगा। इसको मैं कलर चेंज कर देता हूँ, ग्रीन से लिख देता हूँ, ठीक है, बल्कि नहीं ब्लू से लिखता हूँ। तो इसका ये जो है ये सम है one O five nine seven point four, जबकि ये जो वैल्यू है इसकी जगह पे हमारा आंसर आता है सिक्स नाइन टू फाइव, ठीक है, six nine two five point two. बस यहाँ पे छोटी सी गड़बड़ हुई है, बाकी ठीक है। तो इन तीनों वैल्यूज़ का सम हमारे पास ये नीचे आ गया जो मैंने one O five nine seven point four लिखा था पहले ऊपर।
लास्ट कॉलम है हमारा पी नोट क्यू एन, और पी नोट हमारा ये है बेस प्राइस और क्यू एन हमारा ये है, ठीक है, करंट क्वांटिटी। तो इनका जब हम इन फर्स्ट दो वैल्यूज़ का मल्टीप्लाई करेंगे तो उसका आंसर आ जाएगा, मीन्स के 3.95 को मल्टीप्लाई करेंगे जब हम 104.36 के साथ, उसका आंसर आ जाएगा 412.22 and up to so on, ठीक है, two double eight triple eight point four, two triple eight point four and then seven one four zero point nine six. और जब हम इस कॉलम का सम लेंगे तो वो हमारे पास आ जाएगा one zero double four one point five, ठीक है स्टूडेंट्स। अब इन दोनों सम को हम इस पाशिस के फॉर्मूला के अंदर यहाँ पे पुट कर देंगे, ठीक है, इन दोनों को उठाएंगे और यहाँ पुट करके इसका आंसर फाइंड कर लेंगे। तो पी एन क्यू एन का सम हमारे पास, पी एन क्यू एन का सम आ रहा है 10597.4, इसको डिवाइड करेंगे पी नोड क्यू एन के सम पे, वो हमारे पास आ रहा है 10441.5 एंड मल्टीप्लाई बाय 10, तो इसका भी आंसर जो है वो आ जाएगा 101.4, ठीक है। तो पाशिस और Laspeyres का हमेशा जो आंसर होता है वो एक ही निकलता है, इक्वल ही निकलता है। पॉइंट के बाद फिगर्स राउंड हो जाएं उनका कोई इशू नहीं है, बट पॉइंट से पहले इनके आंसर्स हमेशा सेम ही होते हैं, ठीक है। तो ये हमारा स्टूडेंट्स क्वेश्चन था छोटा सा, जिसमें weighted index number हमने फाइंड किया और weighted index number के लिए हमें Laspeyres और Paasche's का फार्मूलाज चाहिए थे, ठीक है। और वो उसके अकॉर्डिंगली हमने देख लिया कि हमारा कौन सी बेस प्राइस है, कौन सी करंट प्राइस है, या कौन सी बेस क्वांटिटी और कौन सी करंट क्वांटिटी, और हमने फार्मूलाज में पुट करके उनके आंसर्स को, उनके समेशन लेके और ये weighted index numbers find कर लिए। तो क्वेश्चन में कहीं पे भी कोई चीज़ समझ ना आ रही हो तो क्वेश्चन को एक दफ़ा देख लीजिएगा दोबारा आराम से, ठीक है। कुछ चीज़ें यहाँ पे मैंने छोटी छोटी लिखी हुई हैं, I hope कि आपको नज़र आ रही हों। तो बाकी अगले क्वेश्चन में मिलते हैं, अगली वीडियो के साथ हाजिर होता हूँ जल्दी। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में मुझे याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।